इस एपिसोड में मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ कुंती लाय रेसिपी, और वो भी दो तरीक़ों से और बहुत आसान तरीक़ों से भी। वैसे भी होम शेफ खुशबू की रेसिपी आसान ही होती है। तो नमस्कार, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने फड़ी लिया है, इसे हमारे बिहार में फड़ी बोला जाता है। आपके राज्य में इसे क्या कहा जाता है कमेंट कर कर ज़रूर बताना। और साथ में ही मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है और दोनों की क्वांटिटी बराबर है। और फिर मैं यहाँ पर किशमिश और सौंफ ले रही हूँ। बस चार इंग्रेडिएंट्स में ही हम बनाएंगे दो तरह की कुंती लाई। किशमिश टेस्ट के लिए और सौंफ हमारे शरीर को गर्माहट देने के लिए। सर्दी के मौसम में सौंफ खाना बहुत फ़ायदेमंद है। फिर हम यहाँ पर हल्के गर्म किए हुए पैन में ऐड कर देंगे कटा हुआ गुड़ और साथ में ही हम प्लेट में ऐड कर देंगे थोड़ी सी पानी गुड़ को मेल्ट होने के लिए, और इसे पिघलने तक हम कुक करते रहेंगे। इसे धीमी आंच पर ही पकाते रहिएगा ताकि ये जले ना और अच्छी तरह से कुक हो। तो देखिए ये धीरे धीरे मेल्ट होने लगा है। जब ये पूरी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए तो फ्लेम को हल्का मीडियम कर लेंगे और इसे फिर पकाते रहेंगे। और इसे हमें पकाना कब तक है तो आपको अभी तक नहीं पता कि हमें इसे पकाना कब तक है, तो मेरी ये वाली रेसिपी देखिए जो कि वीडियो के एंड में है, उसमें आपको पता चल जाएगा कि इसे कब तक पकाना है। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे किशमिश और सौंफ को और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे फड़ी को और इसे मिक्स करेंगे। फड़ी और गुड़ की क्वांटिटी दोनों बराबर होनी चाहिए। अगर आप आधा केजी फड़ी लिए हैं तो आधा केजी गुड़ भी, और अगर आपको टेस्ट मीठा कम पसंद है तो आप गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी कम भी कर सकते हैं। फिर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए अब ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे लड्डू का रूप देंगे और इसे गैस पर ही रखिएगा पूरी धीमी आंच पे, ताकि ये स्टिक ना हो जाए। तो हम अपने हाथ पे पानी लगा लेंगे। जी हाँ, आपने सही सुना, हम अपने हाथ में थोड़ी सी पानी लगा लेंगे और इसे लेकर लड्डू का शेप दे लेंगे। तो देखिए ये धीरे धीरे दबा दबा कर हम इसे लड्डू का शेप देते चले जाएंगे और हाथ में पानी ही लगाइएगा। अगर आप ऑयल लगाइएगा तो फड़ी आपके हाथ में चिपकेगा, जिससे लड्डू अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए लड्डू तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम बाकी को भी बना लेते हैं।
और टाइम टू टाइम आप अपने हाथों में पानी भी लगाते रहिएगा जब आपका हाथ सूख जाए। और इससे एक फ़ायदा ये भी है कि लड्डू गर्म है तो आपका हाथ जलेगा भी नहीं। तो लीजिए, पूरी लड्डू तैयार है। अब हम आपको दूसरी तरह की बनाना बताते हैं। तो सेम प्रोसेस करना है, वही हमें पहले गुड़ को मेल्ट करना है पूरी तरह से और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे सौंफ को। हम यहाँ पर सौंफ सिर्फ ऐड कर रहे हैं, दूसरी लाई में हम ऐड करेंगे सौंफ। पहली लाई में ऐड कर रहे हैं किशमिश और सौंफ और इसमें सिर्फ हम ऐड कर रहे हैं सौंफ को। और इसे हम स्टिक होने तक कुक करेंगे। देखिए ये कितनी अच्छी तरह से स्टिक हो चुका है। तो हमें इसी तरह इतना देर ही इसे पकाना है और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे फड़ी को और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हम मिक्स करते चले जाएंगे धीरे धीरे। आपको लग रहा होगा कि क्या आपका हाथ नहीं जल रहा, तो ठंडी हमारे इस जगह पे बहुत है, इससे हमारे हाथ नहीं जल रहे हैं। और हम इसे फिर पलट देंगे एक ग्रीस किए हुए ऑयल से प्लेट पे और इसे धीरे धीरे हाथों से फैलाते रहेंगे और इसे चकोर का रूप देंगे। आप चाहो तो आप इसे राउंड का रूप भी दे सकते हैं और इसे सेट होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए ये अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब हम इसे नाइफ़ की हेल्प से अपने मन चाहे शेप में कट कर लेंगे। एक लाइन में हमें पानी का यूज करना है और एक लाइन में हमें ऑयल का यूज करना है। तो ये देखिए दूसरा प्लेट भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है, है ना, बहुत अच्छी तरह से सेट किया हुआ। तो देखिए ये भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है और जैसे जैसे ये ठंडा होता चला जाएगा वैसे वैसे ये टाइट होता भी चला जाएगा। अब हमारी दोनों तरह की कुंती lai तैयार हो चुकी है। आप इसे एक बार बनाइए और बिना झंझट बिना टेंशन के महीनों भर खाइए। ये महीनों भर ख़राब होने वाली रेसिपी नहीं है। तो ज़रूर आप इसे एक बार ट्राई करिएगा और हमें COMMENT कर कर बताइएगा कि कैसा बना है। तो मेरी ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी, तो एक LIKE तो बनता है और इसे ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए फैमिली में, फ्रेंड्स में, रिलेटिव में। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SABSCRIBE कर कर ही जाइएगा। तो आप मकर संक्रांति को स्पेशल बनाइए इस लड्डू के साथ। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you.